नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का। हम बात करने जा रहे हैं RRB Technician के बारे में। देखिएगा, हाँ, बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे डाउट्स है, बहुत सारा कंफ्यूजन है कि सबसे बेस्ट जोन सर कौन सी होगी। जैसे कि आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पर टोटल कितनी है, पंद्रह यहाँ पर टोटल हमारे जोन होने वाले हैं। तो कौन सी जोन में हमारे कितने सेफ, मतलब Safe Zone कौन सा है, हम इस पर भी बात करेंगे। कुल कितने फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है। ये कि, अगर हम बात करें कि इस कितने बच्चे ऐसे हैं, बहुत सारे बच्चे आपने देखे होंगे इस प्रकार से भी जो तैयारी तो करना चाहते हैं पर कोई आइडिया नहीं है कि सर हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हमारी जो जोन है पंद्रह के पंद्रह के बारे में बताऊंगा, किस में कितनी वैकेंसीज हैं और आपका Safe Zone कौन सा होने वाला है, इसके ऊपर पूरा डिस्कशन कर लेते हैं। तो सभी दोस्त तैयार हो जाइए बिल्कुल ध्यान से समझने के लिए। तो सबसे पहले हम जोन की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, देखिए जो आपका वर्क है आपके बारे में पता है, तो पंद्रह हमारे यहाँ पर जोन होने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा होता है फिटर का जोन। तो अब यहां पर क्या होता है बच्चा, हमारे जो भी पोस्ट है, हमारी जो भी पोस्ट होती है, ठीक है, हमारी जो भी पोस्ट है, तो पोस्ट वाइज हमारे कोड बनाए गए हैं। पोस्ट वाइज हमारे क्या बनाए गए दोस्त, कोड बनाए गए हैं, ठीक है। तो <coughs> जैसे कि अगर आप फिटर की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आप जैसे <coughs> फिटर की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर आप फिटर की तैयारी कौन कौन से कि, किस किस पोस्ट के लिए कर सकते हैं। तो पोस्ट नंबर थ्री के लिए कर सकते हैं, फोर के लिए, सेवन के लिए, टेन के लिए, इलेवन के लिए, ट्वेल्व के लिए और सिक्सटीन के लिए। तो यानी कि तीन से लेकर तीन से लेकर सोलह तक जितनी तीन, चार, सात, ग्यारह, दस, ग्यारह, बारह और सोलह, ये पोस्ट कोड है, इनके लिए ही आप सिर्फ और सिर्फ भर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे होंगे जो आपके आ, पैटर्न मेकर की तैयारी कर रहे हैं, एसटी, ठीक है, मोल्डर फोर्जर की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए है जो नंबर दो की पोस्ट है, सिर्फ उसी के लिए फॉर्म यहां पर भर सकते हैं। पर याद रखना, मैंने यहां पर आपको देखिए डार्क कर रखा है, ये क्यों कर रखा है इसके बारे में बता देता हूं। याद रखिएगा, जो भी बच्चे, ऐसे बच्चे जो होंगे जो इलेवन पोस्ट के लिए भरना चाहते हैं, जो पोस्ट नंबर ग्यारह के लिए भरना चाहते हैं, तो ध्यान रखना ये ग्यारह नंबर की जो पोस्ट बनाई गई है, जो जिसका कोड ग्यारह है, वो सिर्फ और सिर्फ फिटर के लिए ही है। तो मतलब उसमें सिर्फ और सिर्फ फिटर वाले ही भर सकते हैं। दूसरा हमारा है पैटर्न मेकर की जो है, उसमें जो आपका जो पोस्ट कोड दो बनाया गया है वो सिर्फ और सिर्फ इसी के लिए, यानी कि पोस्ट कोड दो वाले सिर्फ और सिर्फ इसी के लिए भर सकते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तीसरी हमारी यहां पर पोस्ट आती है मैकेनिस्ट आपके कंपोजिट की, तो इसके लिए जो पोस्ट पोस्ट कोड नौ वाले, दस, बारह, चौदह और सोलह वाले ही भर सकते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो आपका मैकेनिस्ट ग्राइंडर के लिए करना चाह रहे हैं वो बारह और चौदह वाले जो पोस्ट कोड वाले हैं वो ही यहाँ पर भर सकते हैं। तो मतलब कुछ ऐसी पोस्ट है जिनको हमने कोड के द्वारा नाम दिया गया है, ठीक है ना भाई, यस सर। इसी के बाद आगे आती है आपकी इलेक्ट्रीशियन की और वायरमैन। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्त, सबसे पहले हम किसकी बात कर रहे हैं, अभी हम टोटल पंद्रह की पंद्रह, फिर उसके हम Safe Zone की बात करेंगे, ठीक है।
तो इलेक्ट्रीशियन वाले जो है, वायरमैन वाले, वो किस किस के लिए भर सकते हैं फॉर्म? तो भाई पोस्ट कोड छह के लिए, ठीक है, अपना एट के लिए, नाइन के लिए, टेन के लिए, थर्टीन के लिए, फिफ्टीन और सिक्सटीन। सिर्फ और सिर्फ बहुत सारे देखो हमें क्या है, सबसे पहले ध्यान रखना, जो हमारे फॉर्म भरे जाएँगे वो हमें अपना Zone खुद सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर हमारे टोटल कितने हैं, हमारे यहाँ पर जो Zone है वो टोटल पंद्रह Zone है। कितने Zone है टोटल? यहाँ पर पंद्रह Zone है। अब पंद्रह में से जो पंद्रह Zone है, पंद्रह Zone है, इन पंद्रह में से आपके पाँच जो है वो एकदम Safe Zone है, जिनके बारे में बताऊँगा। पहले पंद्रह के बारे में टोटल बता दूँ आप किस किस पर भर सकते हैं और कंपटीशन कितना है ये भी मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। यस सर, अभी ध्यान रखिएगा, अब ध्यान रखिएगा। अब देखिए जो आठ नंबर की पोस्ट बनी है वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रीशियन वायरमैन के लिए बनी गई है, और जो इलेवन नंबर की जो पोस्ट है वो सिर्फ फिटर के लिए बनी गई है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखेंगे। और कंपटीशन कैसे बढ़ता है देखिए मैं आपको बताता हूँ। देखो नंबर ऑफ वैकेंसीज तो उतनी ही होगी। अब जो बच्चा, आप सोचिए जो बच्चा टेन नंबर की पोस्ट के लिए तैयारी कर रहा है, टेन नंबर की पोस्ट के लिए, ठीक है, पोस्ट कोड जिसका टेन है, अब वो सोचो वो फिटर वाला भी बच्चा उसका भर रहा है फॉर्म, ठीक है, आपका दस नंबर के लिए आपका ये कंपोजिट वाले भी भर रहे हैं, दस नंबर पे आपका इलेक्ट्रीशियन वाले भी भर रहे हैं, ठीक है, दस नंबर पे ये देखिएगा यहां पर आपका वेल्डर वाले भी भर रहे हैं। तो कंपटीशन कितना बढ़ रहा है, इस प्रकार बढ़ेगा, ठीक है ना। तो इस बात को ध्यान रखिए, अभी सभी चीज बताऊंगा। अब आगे देखते हैं, नंबर छठी जो आपका Zone है वो कौन सा वेल्डर का, इसमें जो पोड कोस्ट तीन वाले, चार, सात, नौ, दस, बारह, सोलह और अट्ठारह, यही फॉर्म भर सकते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आपका आ, कारपेंटर की बात करें तो इसमें आ, पोस्ट कोड चार वाले, नौ वाले और दस वाले ही यहां पर अपना फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और प्लम्बर के लिए अगर आप करना चाहते हो तो जो चार जो आपके चार जो पोस्ट कोड बनाया गया है, सिर्फ चार पोस्ट कोड, मतलब प्लम्बर के लिए स्पेशल ये जो कोड बनाया गया है वो चार इंच का है। तो प्लम्बर वाले सिर्फ और सिर्फ किसको भर सकते हैं, प्लम्बर वाले सिर्फ इसी वैकेंसी के फॉर्म भर सकते हैं पोस्ट कोड चार वाले के लिए, और के लिए नहीं हो सकता। आगे बात करते हैं, कुछ ऑटो फिटर की तैयारी करने वाले होंगे जो डीजल मोटर मैकेनिकल मैकेनिक की तैयारी कर रहे हैं, तो वो पोस्ट कोड पांच और सात और सोलह को ही भर सकते हैं, इससे अलग नहीं भर सकते आप लोग। और कुछ ऐसे होंगे जो टर्नर के लिए भरना चाहते हैं, तो पोस्ट कोड सत्रह के अलावा आप नहीं भर सकते किसी में, पोस्ट कोड सत्रह आपके लिए ही बनी हुई है, ठीक है दोस्त। बात कर लेते हैं हमारी ग्यारहवा जो हमारा Zone होने वाला है, ठीक है, रेफ्रिजरेटर एसी के लिए जो करना चाहते हैं तो तेरह नंबर की जो पोस्ट है वो आपके लिए बनी है, ठीक है, आप उसी के लिए फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की बात करें तो यहाँ पर सोलह नंबर की जो पोस्ट है सिर्फ और सिर्फ आप इसी के लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, और के लिए नहीं कर सकते।
ऑपरेटर मैकेनिक के लिए अगर कोई बच्चा तैयारी करता है तो 10 नंबर की पोस्ट और 17 नंबर की पोस्ट पर ही, ठीक है, जो आपका कोड है 10 और 17 के लिए ही अपना फॉर्म आप भर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की तैयारी करना चाहते हैं तो आप 6, 8, 9, 10, 13, 15 और 16 इन पर आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है ना। ये कोड आपके लिए बने हैं। परंतु याद रखना बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने ट्वेल्थ पास, ठीक है, जिन्होंने डिग्री ले रखी है, जिन्होंने डिग्री ले रखी है, डिप्लोमा किया है, पीसीएम कर रखा है। अब देखो बहुत सारे बच्चे ना तो उन्होंने आईटीआई कर रखा है, ना ही कोई डिग्री है, ठीक है, समझना उनके साथ क्या होने वाला है, तो ध्यान रखना उनके लिए एक अलग से पोस्ट है इसके अंदर, बच्चों को नहीं पता है। तो अगर ट्वेल्थ कर रखी है, कोई डिग्री नहीं है, कुछ नहीं है, तो उसके लिए भी आपके लिए एक पोस्ट है, उसके लिए भी मैं अभी बताऊंगा। तो याद रखना अगर आपके पास कोई डिग्री है, आपने कोई भी डिप्लोमा ले रखा है या पीसीएम कर रखा है, तो आपके लिए सिर्फ जो नंबर वन पोस्ट है ना, पोस्ट कोड एक जो है वो आपके लिए बना है, उसके अलावा और आप कुछ नहीं भर सकते। पर वो पोस्ट कौन सी है सर वो भी बताएंगे, तो अभी जब मैं Safe Zone में बताऊंगा तो उसमें आपको सब कुछ बता दूंगा, कितनी वैकेंसी है उसके अंदर भी ये भी बता दूंगा, ठीक है भाई। तो वहां भी आपका पीसीएम अगर कर रखा है आपने ट्वेल्थ से, ठीक है, तो भी आप भर सकते हैं, ध्यान रखना कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। पर कितनी पोस्ट पर होगा अब हम बात कर लेते हैं भाई अलग अलग। अब मैंने आपको देखो पंद्रह Zone बताया, तो पंद्रह Zone में आपकी कौन कौन से Zone है जो कि आपके बेस्ट होंगे। तो सबसे पहले ध्यान रखना, सबसे पहला जो बेहतरीन आपका Zone होने वाला है वो है आपका फिटर का, ठीक है, सबसे पहला फर्स्ट। दूसरा है आपका वेल्डर का, और तीसरा है आपका वायरमैन इलेक्ट्रीशियन का, और चौथा है आपका ट्वेल्थ का, ठीक है। ट्वेल्थ का रखिए अगर पीसीएम से तो सबसे बेस्ट है आपका। अब मैं आपको समझाता हूं, बिल्कुल स्टार्टिंग से समझाऊंगा, ठीक है, कौन कौन से सबसे बेस्ट जो मुझे लगे मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल ध्यान से सुनना। नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में आप सब जानते हैं, तो अब आपको थोड़ा सा एक बार ध्यान रखना है। तो कौन सी, अब हमें पहला पॉइंट हमें क्या समझ रहे हैं हम लोग कि कौन कौन से ऐसे Zone हैं, कौन कौन से ऐसे Zone हैं जिन पर वैकेंसीज कितनी है। और मैं डायरेक्ट बात करूंगा कि जो सेम ट्रेड में अगर आप जिस ट्रेड की, जैसे फिटर के लिए आप करना चाहते हो तो टोटल वैकेंसीज में से कितने आपको यहां पर आप कर सकते हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले आप एक बात देखिए कि अगर हम सबसे पहले देखें फिटर में, फिटर में हमारी ये पांच ही, एक दो तीन चार पांच, ये पांच ही जगहें ऐसी हैं जो आपके लिए एकदम Safe Zone हो सकती हैं, एकदम सेफ है, कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। सबसे पहला आता है बच्चा अहमदाबाद। सबसे पहली कौन सी है? अहमदाबाद, जिसमें आपको अहमदाबाद के उसमें टोटल वैकेंसी सात सौ इकसठ है। कितनी है? सात सौ इकसठ है। और जिसमें से आपके फिटर के लिए आपकी कितनी है? दो सौ सोलह। तो दो सौ सोलह बच्चों के बीच में आपका कंपटीशन रहेगा कितना? सात सौ इकसठ में से दो सौ सोलह पोस्ट किसकी है? सीधा फिटर के लिए यहां पर दी गई है, ठीक है। अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई में बारह सौ चौरासी, बारह सौ चौरासी पोस्ट है। कितनी है भाई यहाँ पे? बारह सौ चौरासी पोस्ट है, बारह सौ चौरासी कर देना इसको, ठीक है। और बारह सौ चौरासी में आप सोचिए अट्ठासी पोस्ट किसकी है? फिटर की है। यहाँ पे डायरेक्ट सेम ट्रेड की बात कर रहा हूं, कंपटीशन सेम ट्रेड में कितना रहने वाला है।
अगला आपका आ गए मुंबई, मैंने बात की मुंबई में अट्ठासी है। उसके बाद आप देखिए मालदा में देखिएगा, मालदा में कितनी बैठ रही है हमारी, यहाँ पर 275 टोटल पोस्ट है, पर 275 में 31 बच्चे किस पर हैं, फिटर के लिए ही दे रखे हैं, ठीक है। अब कंपटीशन कैसे बढ़ेगा सर, हम कैसे वहाँ पर अपना वो करेंगे, सोचो एक बात समझो बिल्कुल ध्यान से, मैं जो समझाना चाहता हूं, आप एक बात देखिए, जैसे मैंने कहा एक मैंने नंबर लिया ये 10, जो पोस्ट कोड 10 है, देखिए वो इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक में भी भर रहा है, वो आपका मैकेनिक कौन सा आपका ऑपरेटर मैकेनिक में भी भर रहा है, ठीक है। वही बच्चा, वो बच्चा जो पोस्ट कोड यानी कि वेल्डर वाला भी इसको भर रहा है, ठीक है, यहां तक कि जो देखेगा आपका फिटर वाला भी इसको भर रहा है, ठीक है, मैकेनिक कंपोजिट वाला भी इसको भर रहा है, और यहां तक कि आपका इलेक्ट्रीशियन वायरमैन वाला भी बच्चा भर रहा है। तो सोचो यहां पर कंपटीशन कितना ज्यादा होगा। अब अगर देखा जाए तो इस पर कितनी पोस्ट होंगी, बहुत मिनिमम पोस्ट होगी, समझ रहे हो ना, पर बच्चे कितने हैं। पर यहां देखिए जो नंबर दो की पोस्ट है इस पर सिर्फ क्या होगा, ये पैटर्न वाले भर रहे हैं, समझ रहे। तो कुछ ऐसी पोस्ट है जिस पर कम हमारे बच्चे होंगे, तो ऐसी याद ध्यान रखना कि नंबर ऑफ वैकेंसी जब ज्यादा होती है, पोस्ट कम होगी तो वहां पर दिक्कतें होती हैं। परंतु कुछ पोस्ट ऐसी होती है, जैसे अभी हम यहां पर चर्चा कर रहे हैं कि हमारा मालदा देखो, मालदा में देखो ध्यान से समझना, यहां पर टोटल कितनी है, यहां पर 275 पोस्ट है, पर 275 पोस्ट में सत्तावन किसकी है, अभी तो हम किसकी बात कर रहे थे भाई, फिल्टर, फिटर की बात कर रहे हैं। देखो यहाँ पे मालदा में यहाँ पर आ, कितनी है फिटर के लिए, मालदा में दो, मतलब टोटल पोस्ट तो 275 है, जिसमें मालदा में फिटर की जॉब कितनी है, टोटल 31 है। परंतु यहां पर चेन्नई में एक भी पोस्ट यहां पर नहीं है, ठीक है। पर आपका देखिएगा सिकंदराबाद में जैसे हमारी टोटल पोस्ट कितनी है, टोटल वैकेंसी तो 744 है, पर 744 में फिटर की टोटल 25 पोस्ट है। अब यहां पर अगर देखा जाए कि अगर आप फिटर के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सेफ कौन सा रहेगा, कौन सी आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है, तो आप खुद देखिएगा अहमदाबाद में 761 पोस्ट है, जिसमें से 216 सिर्फ और सिर्फ फिटर के लिए है, तो ये सबसे बेस्ट है आपके लिए, तो आप अहमदाबाद के लिए कर सकते हैं फिटर के लिए, ठीक है भाई। ये आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी है, आप फिटर के लिए कर रहे हैं, पर आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि आपके लिए कौन सा सेफ रहेगा। उसी देखो पता क्या होता है, ना तो मैटर करता है कि देखो सबसे सीधी बात है, ना तो मैटर जोन करता है ना आपकी कोई सी जगह करती है, ठीक है। सीधा जो भी मैटर करता है वो मैटर करता है आपकी नॉलेज, ठीक है, आप किस लेवल की तैयारी कर रहे हैं, है ना। आप पढ़ेंगे तो आप वहां पर जाएंगे, आप उससे बेस्ट भी करेंगे तो और अच्छा वहां ऊपर जाएंगे, परंतु बात यह है ना कि आप कितना बेस्ट कर पा रहे हैं, आपकी पढ़ाई कितनी आगे तक की है, वो हमारा यहाँ पर मैटर करता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं दोस्त, हमारा वेल्डर के लिए बात कर लेते हैं। तो वेल्डर के लिए अगर देखा जाए दोस्त, आप देखिएगा बिलासपुर में टोटल, मतलब टोटल जो वैकेंसी है वेल्डर की, तो बिलासपुर के लिए एक आठ सौ इकसठ है, तो जिसमें वेल्डर के लिए टोटल 89, में से टोटल वेल्डर के लिए कितनी है भाई? यहां पर 89 वैकेंसीज हैं। मुंबई में भाई 12, ठीक है, बारह सौ नवासी वैकेंसी है, ठीक है, 1289, परंतु आपके लिए वेल्डर के लिए सिर्फ और सिर्फ 30 है, तो कम है यहाँ पे, यहाँ तो कम है, सीधी सी बात है। पर मालदा की देखो 275 पोस्ट पे सत्तावन वैकेंसी है, 275 में सत्तावन वैकेंसी, तो ये सही है। ये आपका यहां पर आप इसके लिए भी कर सकते हैं, मालदा आपके लिए बढ़िया रहेगा। चेन्नई देखिए, चेन्नई में 833 वैकेंसी में सिर्फ और सिर्फ दो है, तो बताओ दो, अब दो ट्रेड के लिए आप सोचो भाई कितना कंपटीशन होगा, कंपटीशन तो बहुत होगा, तो कोई बच्चा इसके लिए करना चाहेगा नहीं करना चाहेगा, ठीक है ना। तो ये क्या सेफ है? ये बिल्कुल सेफ नहीं है। आ जाओ सिकंदराबाद की देखो तो 744 पोस्ट पे सिर्फ और सिर्फ तिरपन, ठीक है, वेल्डर के लिए तिरपन है, तो 744 में तिरपन, ये भी सही है। तो यहां पर एक तो ये देखो, अब सोचो 30 नहीं है, ये सही नहीं है, मुंबई वाला क्यों सही नहीं है? देखो इतनी वैकेंसीज में सिर्फ 30 है, पर यहां 861 में इतनी दे रखी है, तो एक तो ये सही है बिलासपुर, दूसरा मालदा और तीसरा आपका सिकंदराबाद, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब कुछ बच्चे वायरमैन इलेक्ट्रीशियन के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, देखिएगा उनके लिए गुवाहाटी में 600, मैं उनकी बात कर रहा हूं जहां पर सबसे ज्यादा वैकेंसीज हैं और जिसमें आपका अच्छा खासा आपको वहां पर जॉब मतलब पोस्ट देखने को मिल जाएगी, जहां पर आप अच्छे से तैयारी भी कर सकते हैं, आपके लिए सबसे बेस्ट वो रहने वाला है, इसीलिए मैं वहां पर चर्चा कर रहा हूं। आप किस चीज के लिए करना चाहते हैं एक बार कमेंट करके जरूर बताएंगे, आप कौन से जोन में जाना चाहते हैं एक बार कमेंट करके सभी बताएंगे, ठीक है, आ जाएगा। सर फर्स्ट अभी मैं बताऊंगा क्या नाम है मोटिव जी, अभी मैं बताता हूं आपको, बिल्कुल टेंशन मत ले, सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। तो अब देखिए गुवाहाटी के लिए अगर आप करना चाहते हो तो देखिए टोटल पोस्ट 624 है, पर आप देखिए तीन सौ चौवन पोस्ट सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है? वायरमैन इलेक्ट्रीशियन के लिए, तो कितनी बढ़िया है। तो अगर आप वायरमैन के लिए इलेक्ट्रीशियन के लिए करना चाहते हो तो गुवाहाटी आपके लिए एकदम सेफ जोन है, गुवाहाटी एकदम सेफ है भाई। 624 में तीन सौ चौवन पोस्ट सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है? इलेक्ट्रीशियन। तो आपके लिए इलेक्ट्रीशियन का सबसे बेस्ट रहेगा जोन, ये सबसे बेस्ट है आपके लिए प्यारे मित्र। आगे देखिएगा चेन्नई, चेन्नई में 833 वैकेंसी है, पर यहां पर एक सौ अट्ठावन है, तो ये भी ठीक है भाई। उसके बाद मुंबई देखिएगा तो मैं पांच यहां पर भी लाया हूं, ये भी सबसे बेस्ट है आपकी। मुंबई में देखो बारह सौ चौरासी पोस्ट में एक सौ इक्यावन पद हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रीशियन के लिए प्यारे दोस्त। अहमदाबाद में सात सौ इकसठ पे एक सौ इक्यानवे है, कम थोड़ी ना है, बहुत है, ठीक है। आपका त्रिपुरम में आपका दो सौ अठहत्तर पे कितनी है भाई? नब्बे है। तो ये आपकी पांचों देखिएगा, एक दो तीन चार पांच, इलेक्ट्रीशियन में पांचों सबसे बेस्ट हैं। आप अगर इस जोन में जाना चाहते हैं तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट है, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है ना। आपका सिलेक्शन बढ़िया से हो जाएगा। आप वेल्डर की तैयारी कर रहे हैं तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है। सोचिए बिलासपुर में आठ सौ इकसठ पे नवासी पूरे यहाँ पर आपके पद हैं, तो आप भाई सेम ट्रेड में बढ़िया कंपटीशन है, ठीक है, जिसमें कंपटीशन कम है। अब देखो यहाँ पर सिर्फ दो पोस्ट कितनी है, दो ही पोस्ट है। अब बताओ चेन्नई में यहाँ पर दो पोस्ट है, कंपटीशन कितना ज्यादा है, पर पोस्ट तो दो ही है ना, सिलेक्शन तो दो ही बच्चों का होगा ना यहाँ पे। तो आपको क्या ध्यान रखना है, जहाँ पर पोस्ट ज्यादा हो, अब 861 में 89 है तो ये बहुत है, ये बहुत है, पर 1200 में ये है, ये नहीं ठीक है, समझ रहे? तो हमें क्या करना है, हम उस वैकेंसीज पर ध्यान देंगे, उस पोस्ट पर ज्यादा ध्यान देंगे जिस पर क्या हो, कंपटीशन भी ज्यादा है, कंपटीशन तो ज्यादा है परंतु वैकेंसीज भी ज्यादा हो, तो इस पर थोड़ा ध्यान दें। आप किस अवसर पीसीएम वालों के लिए बता दीजिए, बिल्कुल बता रहा हूं, आप पीसीएम वालों के ऊपर ही आ रहा हूं। अब देखिए बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ना तो कोई डिग्री ले रखी है, ठीक है, ना तो डिग्री है, ना ही कोई डिप्लोमा है उनके पास, ना ही आईटीआई कर रखा, कुछ भी नहीं कर रखा है, ठीक है, और सिर्फ पास हो, ट्वेल्थ पास, और वो भी पीसीएम से। अगर पीसीएम से आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आपका एक पोस्ट है 15 नंबर की, ठीक है, तो वो बच्चे सिर्फ 15 नंबर वाली पोस्ट पर ही, एक या-, याद रखिएगा जो भी हमारी पोस्ट है, पहले ये बात समझिए मैं क्या बोल रहा हूं, जो बहुत सारी पोस्ट हमारी है उनके कोड बनाए गए हैं जिनको उनको डिफाइन करने में आसानी हो। तो जो एक कोड बनाया है 15, वो सिर्फ किसके लिए है, वो सिर्फ और सिर्फ भैया पीसीएम वालों के लिए है, ठीक है, मतलब पीसीएम वाले और किसी के लिए नहीं भर सकते, वो सिर्फ कोड नंबर 15 के लिए भर सकते हैं, ठीक है, जो पोस्ट 15 है, ठीक है। और वो सर किसमें जाएँगे, एक एसटीसी पोस्ट है उसके लिए जाएँगे, किसके, एसटीसी पोस्ट पे, ठीक है भाई। अब देखिएगा इनके लिए Zone कौन कौन सा बना है, Zone भी बता देता हूँ। देखिए आप अगर सिकंदराबाद में जाएँगे तो सिकंदराबाद की आपको पता है 744 टोटल पोस्ट है, सिकंदराबाद के लिए टोटल पोस्ट 744 है, पर वहाँ पर आपको अच्छी खासी यहाँ पर सेम ट्रेड पे पोस्ट दिख जाती है 183, तो कंपटीशन भी बढ़िया रहेगा, आप यहाँ भी ठीक रहेंगे, एकदम Safe Zone है ये भी। बिलासपुर में देखा जाए तो 861 में आपके पास 174 यहाँ पर आपको सेम ट्रेड में पोस्ट देखने को मिल जा रही है। रांची में देखा जाए तो 350 में मित्र 92 92 आपको यहाँ पर सीधा सीधा दिखने जा रहा है। कोलकाता में 506 पर 143 टोटल यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल रही है। और अगर मालदा में बात करें तो मालदा में 275 पे 59। तो मित्र कहने का मतलब यह है कि आपके लिए बहुत सारे Zone है, पर मैं सिर्फ और सिर्फ वही Zone लेके आया हूँ जो आपके लिए बेस्ट हो सकता है। मुझे लगा कि ध्यान रखना, अब 744 में अगर 183 पोस्ट सिर्फ और सिर्फ आपकी ट्वेल्थ पास की है तो बहुत सारे बच्चे हैं, कम नहीं बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने पीसीएम तो देखो बहुत बच्चों ने किया, लगभग 70% मान के चलो जो पीसीएम आज के टाइम में हर बच्चा पीसीएम से ही कर रहा है, पर उसने ना तो कोई डिग्री है, ना तो डिग्री है कुछ और ना ही कुछ और है। तो भाई आप इसके लिए भरिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कुछ नहीं मांगेंगे इसमें, ठीक है भाई। तो आपके लिए ये बेस्ट है। और अगर आप मालदा की बात करें, वायरमैन में जाना चाहते हैं तो वायरमैन में देखो बहुत सारा, गुवाहाटी में 354 पोस्ट है, चेन्नई में 158 है, ठीक है, मुंबई में 151 है, अहमदाबाद में 151 और त्रिपुरा में 90 है। अगर आप देखिए यहाँ पर बात करना चाहें अगर हम फिटर में, तो फिटर में देखिए ना 216 पोस्ट आपकी अहमदाबाद में है, ठीक है, मुंबई में 88 है, मालदा में 31 है और आपका सिकंदराबाद में 25 है।
तो बताओ बेस्ट है ना तुम्हारे लिए, तो यार अपना करो बढ़िया से, ठीक है, तुम्हें टेंशन की कोई बात नहीं है, बस मेहनत करना, ठीक है। और जो बच्चे कह रहे हैं सर पीसीएम वालों के लिए कौन सा, देखो ये रहा एक नंबर पोस्ट एड के लिए भी आप कर, कर सकते हैं, ठीक है ना। जो बच्चे डिग्री वाले हैं, डिग्री डिप्लोमा पीसीएम, तो वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है भाई। तो सब कुछ मैंने डिफाइन कर दिया स्टार्टिंग से लेकर, कोई टेंशन की बात नहीं है, कंपटीशन बढ़िया रहने वाला है, ठीक है। सर सिलेबस के बारे में कह रहे थे एक बच्चा, बाबू देखो सिलेबस की अलग से मैंने वीडियो बना दी है, तो ये वीडियो हमारी सिलेबस की नहीं थी, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म नौ मार्च से भरे जा रहे हैं, ठीक है, तो अपना बढ़िया से तैयारी कर रहे हैं आप लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, परेशानी की बात नहीं है, बस अपना ध्यान रखना, अपने सिलेबस पे अपने पकड़ बना लेना, ठीक है। यहाँ पर आपको एज में भी काफी अच्छा छूट मिला है, ठीक है। देखो जनरल में अगर आप टेक्निकल ग्रेड थ्री की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी देखो 18 से 33 थी, ठीक है। ओबीसी की यहाँ पर 18 से यहाँ पर 36 थी, तीन साल का यहाँ पर, यहाँ पर मतलब तीन साल का एक्स्ट्रा रिलेशन रिलैक्सेशन देखने को मिला है। जैसे ओबीसी को तीन साल का मिलता है वो तो है, एससी एसटी को पांच साल वो तो है, पर एक्स्ट्रा तीन साल। और यहाँ पर ग्रेड थ्री के लिए जो हमारी हाईएस्ट है अट्ठारह से अड़तीस थी, पर तीन साल का और यानी कि इकतालीस तक हो गई है। और यहाँ अट्ठारह से इकतालीस हाईएस्ट थी और तीन और बढ़ गई तो यहाँ पर चवालीस तक हो गई है, ठीक है। बस अपना यार सिलेबस पर ध्यान देना, सिलेबस आपको पता ही है, ठीक है। कुछ नहीं करना। टेक्नीशियन के लिए अगर ग्रेड थ्री की कर रहे हैं तो मैथ आता है पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स का, ठीक है। आपका reasoning पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स, आपका साइंस चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, और यहाँ पर जीएस आता है दस क्वेश्चन दस मार्क्स। तो सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के आएंगे। कंपटीशन ज्यादा रहता है तो थोड़ा तैयारी में बढ़िया लगेगा, ठीक है। आपके हाथ में है अगर तैयारी करना है। देखो दोस्त मैं तो इतना ही कहूंगा, समय बहुत है, बस आपको सही तरीके से तैयारी करना है। तो कोई आप आप लोग पेड के चक्कर में पड़ जाते हो, तो पेड कोर्सेज के चक्कर में ना पड़कर आप फ्री में ही यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी हमारे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। हमने आरपीएफ का बैच चला रखा है, ठीक है। सुबह भी मैंने पढ़ा है, कमल सर ने भी, लगभग साढ़े पांच सौ बच्चे अभी भी सुबह लाइव थे। तो बच्चा मैं तो इतना ही कहूंगा कि आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हो, सुबह आओ, सुबह आठ बजे, आठ बजे सबसे पहले आप मैथ की क्लास पढ़ो, सबसे पहले मैथ पढ़ो, ठीक है। जैसे ही नौ बजेंगे, नौ बजेंगे तुरंत आपका reasoning का क्लास चल जाएगा, ठीक है। और जैसे ही दस बजेंगे आपका जीके साइंस चल जाएगा, जीके साइंस चल जाएगा। तो कंप्लीट तैयारी हम कराएं, वो भी फ्री में, और वो भी डिस्क्रिप्टिव टॉपिक वाइज, ठीक है। तैयारी करना है तो आप कर लीजिए, ठीक है। और जैसा भी हो एप्लीकेशन भी डाउनलोड करना है, नीचे वीडियो के नीचे लिंक है, जाओ एप्लीकेशन डाउनलोड करो। और हाँ, आप लोग कमेंट करके जरूर बताना आप किस जोन आपके लिए सही लगता है, आपको आपको कौन सा जॉब सही लगता है, ठीक है, और आप किस में जाना चाहते हैं, ठीक है भाई। आप जरूर कमेंट करके जरूर बताइएगा, और तैयारी आपकी कैसी चल रही है ये भी आप कमेंट करके बताइए। और अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर आप चाहते हो कि सर इसके ऊपर वीडियो बनाओ, हमें जानकारी चाहिए, तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं जरूर बताऊंगा। Thank you सभी को, नमस्कार सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, रेगुलर क्लासेस अगर चाहते हो फ्री में, कोई टेंशन की बात नहीं, टॉपिक वाइज डिस्क्रिप्टिव तरीके से, ठीक है। मैंने बता दिया है कि रेलवे में आपकी reasoning का मैंने बता दिया कि अगर तैयारी करना चाहते हो तो मैंने बताया था वर्बल reasoning, नॉन वर्बल और लॉजिकल आएगा। वर्बल के 21 टॉपिक कराऊंगा, नॉन वर्बल के 12 और लॉजिकल reasoning के 8, टोटल इकतालीस टॉपिक कराऊंगा। अगर तैयारी करना है तो आप जुड़िए चैनल के साथ। सभी को नमस्कार, प्रणाम, राधे राधे।